नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। भारत एक ऐसा खूबसूरत देश है जहां लाखों पर्यटक हर साल विश्व भर से आते हैं। इसी के साथ यह कई रहस्यमय स्थानों का घर है जो पुराने कथाओं में डूबे हुए हैं। इसलिए आज हम भारत के कुछ ऐसे ही रहस्यमय स्थानों के बारे में बताएंगे जिनका विज्ञान के पास भी जवाब नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर एक, कुलधरा गांव। राजस्थान का कुलधरा गांव शापित और भूतों का गढ़ माना जाता है, जिसमें सामूहिक पलायन और अभिशाप की कहानियां हैं। नंबर दो, रूपकुंड झील। उत्तराखंड की रूपकुंड झील एक रहस्यमयी झील मानी जाती है। बता दें कि रूपकुंड झील सैकड़ों मानव कंकालों का घर है जो सदियों से अज्ञात है। नंबर तीन, रामेश्वरम, तमिलनाडु के तैरते पत्थर। तमिलनाडु के रामेश्वरम में रामनाथ स्वामी मंदिर अपने तैरते हुए पत्थरों के लिए प्रसिद्ध है, जिसके बारे में माना जाता है कि इसका उपयोग मंदिर के निर्माण में किया गया था। नंबर चार, भानगढ़ किला। राजस्थान का भानगढ़ किला भारत में सबसे भूतहा जगह के रूप में जाना जाता है। भानगढ़ किले को शापित माना जाता है। नंबर पाँच, घोस्ट विलेज। तमिलनाडु में धनुषकोडी को एक घोस्ट विलेज कहा जाता है, जो उन लोगों के भूतों का निवास है जो 1964 में इस क्षेत्र में एक चक्रवात में मारे गए थे। नंबर छः, लिपाक्षी मंदिर, आंध्र प्रदेश का हैंगिंग पिलर। आंध्र प्रदेश का यह मंदिर अपने लटकते हुए खंबे के लिए प्रसिद्ध है, जो बिना किसी सहारे के हवा में लटका रहता है। नंबर सात, जतिंगा, असम। असम का यह छोटा सा गांव हर साल सितंबर और अक्टूबर के महीने के दौरान पक्षियों द्वारा आत्महत्या करने की रहस्यमयी घटना के लिए जाना जाता है। नंबर आठ, करनी माता मंदिर। करनी माता मंदिर राजस्थान में स्थित मंदिर है, जो बीस हजार से अधिक चूहों का घर है, जिन्हें स्थानीय लोग पवित्र मानते हैं। मंदिर में चूहों की मौजूदगी का कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है। नंबर नौ, डूमस तट, गुजरात। गुजरात के सूरत में स्थित डूमस तट देखने में बहुत खूबसूरत है, लेकिन यह जगह भी कई डरावनी कहानियों में भरपूर है। कहा जाता है कि इस तट पर सालों पहले लाशों को जलाया जाता था, जिसकी वजह से यहाँ कई आत्माएं आज भी भटकती हैं। इस तट पर कई बार लोगों को फुसफुसाहट की आवाज़ आती है, लेकिन आपके आसपास कोई नहीं होता है। इसके अलावा रात में ये तट लोगों को सामूहित कर अपने पास बुलाता है। यहाँ की काली रेत आज भी रहस्य है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।